हाई गाईज वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपको स्क्रब और पैक बताऊंगी जिसके इस्तेमाल से आपके हैंड्स में फीट में एंड फेस पे जो भी संटान है वो पर्मेनेंटली रिमोफ हो जाएंगे इस समर में इस स्क्रब और यूज़ कीजिए ताके जो भी टैनिंग है वो 100% रिमोफ हो जाएं तो चलिए शुरू करते हैं पर उससे पहले फ्रेंट्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले हमें स्क्रब बनाने के लिए टोमाटो चाहिए हम हाफ टोमाटो स्लाइस को रॉ मिल्क यानिकि कच्छे दूद में इस तरह से डिप करकर हमें इस स्क्रब करना है तक यह अच्छे से एक्स्प्लेट करना है जो भी हमारे ड़ेट अलस है वो रीमुफ हो जाया और नए सेल को इंप्रूफ हो जाएं इसी तरह से आपको 5-10 मिनिट तक स्क्रब करना है और इंड्ल करने के बाद आप इसे 5 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ दे ड्रै होने के बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से वाश कर ले आप इसे वीक में दो बार यूज़ करें ताकि अच्छे रिजल्स मिले तो चलिए सेकेंड हम पैक बनाएंगे पैक बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक चमच मलतानी मिटी लिया है am एक नेक्स क्ष집 भड़ताएंगे हनी एट करेंगे एन हम एक से दो टेबल सपुन टोमाटो का जूज एट करेंगे न इसे मिक्स करने के लिए हम रोज मिल्क आप करेंगे मिल्क अप उतना है ले जितना के पैक अच्छे से रेडी हो जाए इसे एक अच्छा सा थिक पैक तयार कर ले इसमें हमने मुलदानी मिटी दाना है जो टैनिंग को हचाने में बहुत अच्छा इंग्रीडियन्ट है हमने हनी दाला है हनी बहुत अच्छा इंग्रीडियन्ट है इसमें ब्लीजिंग को रिमुफ करे हमें नैचरली फिर औं लो देता है And lastly हमने इसमे raw milk add किया है Raw milk में बहुत से अधा proteins and vitamins होते है जिसे हमारे skin को naturally fair glow बनाता है आप इस pack को इस तरह से apply करके dry होने के लिए छोड़ दे आप होने के बाद आप इसे luke warm water से wash कर ले और इसे towel से wipe it out कर ले आप उधी life result देख सकते हैं कि पहली बार की use से ही मेरे hands में जोड़ी sentence थे वो remove हो गए है अगर आप इसे week में 2-3 बार use करेंगे तो आपको बहुत अच्छे results मिलेंगे तो friends यह थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको जरी से भी पसंद नहीं हो तो मेरे वीडियो के नीचे like a button क्लिक करें और साथी मेरे चैनल को subscribe करें अभी के लिए bye bye